Council for social development CSD ने right to education को लेकर एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट को नाम दिया है implementation of the right of children to free and compulsory education act 2009, where do we stand. Report के मुताबिक भारत में RTE एक्ट को लागू हुए 14 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी देश के सभी बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे। रिपोर्ट में फरवरी 2023 में राज्यसभा में पेश किए गए आंकड़ों का हवाला दिया गया है। आंकड़ों के मुताबिक प्राथमिक स्तर पर लगभग नौ लाख तीस हजार बच्चे और माध्यमिक स्तर पर लगभग तीन लाख बीस हजार बच्चे स्कूल नहीं जाते। राज्यवार देखें तो प्राथमिक स्तर पर स्कूल न जाने वाले बच्चों की सबसे ज्यादा संख्या उत्तर प्रदेश में है। इसके बाद बिहार, गुजरात और असम का नंबर है। रिपोर्ट के मुताबिक प्राथमिक स्तर की तुलना में उच्च प्राथमिक स्तर पर स्कूल छोड़ने वालों का अनुपात ज्यादा है। देखिए, स्कूल्स का प्रभावी संचालन वहां पर मौजूद अवसंरचना पर डिपेंड करता है। इसमें स्कूल की बिल्डिंग, पीने का पानी, फंक्शनल टॉयलेट्स, बाउंड्री वॉल जैसी सुविधाएं शामिल होती हैं। इसके अलावा लाइब्रेरी, कंप्यूटर्स जैसी सुविधाएं भी स्कूली अवसंरचना का हिस्सा मानी जाती हैं। RTE एक्ट स्कूल्स में इन सुविधाओं की जरूरत की बात करता है, लेकिन इतने साल बीत जाने के बाद भी ये मानदंड कई स्कूल्स पूरे नहीं करते। कई स्कूल्स में ये सुविधाएं मौजूद तो हैं, लेकिन इनकी कार्यक्षमता पर एक बड़ा सवाल खड़ा है। रिपोर्ट के मुताबिक अवसंरचना की जरूरतें प्राइवेट स्कूल्स भी पूरी नहीं कर पा रहे। इसके चलते 2015 से 2018 के बीच तकरीबन चौबीस सौ उनहत्तर स्कूल्स बंद हो गए। इसके अलावा 13,546 प्राइवेट स्कूल्स को बंद करने के लिए नोटिस भी दिया गया है। साथ ही स्कूल्स में टीचर्स की संख्या में वृद्धि तो हुई है, लेकिन अभी भी 7.4 लाख पदों पर शिक्षकों की कमी दर्ज की गई है। रिपोर्ट में शिक्षा पर होने वाले सरकारी खर्च को लेकर भी चौंकाने वाले आंकड़े हैं। 2007-8 में केंद्र और राज्य सरकारों का संयुक्त खर्च जीडीपी का 3.7% था। वहीं 2009-10 तक केंद्र सरकार का शिक्षा बजट जीडीपी का 0.76% था। इसके बाद से इसमें गिरावट ही दर्ज की गई है। 2021-22 तक केंद्र का खर्च जीडीपी का 0.34% रह गया और 2024-25 के लिए ये 0.37% है, जबकि कोठारी आयोग के अनुसार शिक्षा पर जीडीपी का खर्च 6% तक होना चाहिए। आपको बता दें कि प्रोफेसर डीएस कोठारी की अध्यक्षता में 1964 में एक शिक्षा आयोग गठित किया गया था। इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट साल 1966 में सौंपी। इसे ही कोठारी आयोग के नाम से जानते हैं। क्या आपके मन में कंफ्यूजन?